Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.3 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। In the given diagram name the points. ये डायग्राम आपको साइड में दे रखा है, इसमें पॉइंट्स के नाम लिखने हैं। ए पार्ट में पढ़िए क्या है, in the interior of angle D O E. Angle D O E के अंदर जो पॉइंट आ रहा है, एक पॉइंट या ज्यादा पॉइंट, उनके नाम लिखने हैं। फिगर में फोकस कीजिए एंगल डी ओ ई के ऊपर। ये डी है, ये ओ है और ये ई है। इसके अंदर जो पॉइंट आ रहे हैं उसका नाम लिखना है। इंटीरियर का मतलब होता है अंदर की तरफ। तो ये दो लाइंस हैं, इनसे अंदर का ये जो पोर्शन बन रहा है, यहां आप देख रहे हैं कि इस पोर्शन के अंदर सिर्फ ये एक ही पॉइंट है ए। तो एंगल डी ओ ई के अंदर सिर्फ एक पॉइंट है ए, तो इसका आंसर होगा ए। बी पार्ट पढ़ते हैं, in the exterior of angle E O F. Exterior का मतलब होता है बाहर की तरफ, यानी बाहर, एंगल ई ओ एफ से बाहर जो पॉइंट्स हैं उनके नाम बताइए इसके अंदर पॉइंट्स के। तो ई ओ एफ पे फोकस कीजिए, ये ई है, ये ओ है और ये एफ है। तो ई ओ एफ यानी ये तो हो गया इसके अंदर का पार्ट जो इन दो रेस से मिलके बन रहा है ये वाला। अब इससे जो बाहर बाहर का सारा पार्ट है और वहां पे जो भी पॉइंट्स है वो आप लिख सकते हैं। तो इतने पोर्शन से हट के आप देख रहे हैं कि पॉइंट सी है यहाँ पे, पॉइंट ए भी है यहाँ पे, ये भी इससे बाहर ही है इस पोर्शन से, और ये जो पॉइंट डी है ये भी इस पोर्शन से बाहर है। तो इसमें ये तीन पॉइंट्स हैं ए, सी और डी, जो एंगल ई ओ एफ से एक्सटीरियर में है यानी बाहर की तरफ है। तो यहां जो आंसर होगा ये होगा सी, ए और डी, सी, ए और डी पॉइंट्स। सी पार्ट पढ़ते हैं, on angle E O F. E O F के ऊपर जब ऑन लिखा हो इट मींस कि वो ऊपर आएगा, जो रेज बन रही होंगी ना उनके ऊपर पॉइंट बन रहा होगा। तो ई, ओ और ये एफ। अब ई ओ एफ के ऊपर पूछा है तो ये जो दो रेज बन रही है ना इनके ऊपर जितने भी पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं वही आपके आंसर होंगे। तो ई ओ एफ तीन पॉइंट तो यही हो गए, इनसे एंगल बन रहा है, और एक ये जो बी पॉइंट है ये भी इस रे के ऊपर आ रहा है जो इस एंगल को बना रही है। तो ई ओ एफ और ये पॉइंट बी ये इस एंगल के ऊपर आ रहे हैं। ऑन का मतलब है ऊपर। तो इसके आंसर हो गए हैं E, E point, O point और ये एफ पॉइंट और ये वाला बी पॉइंट। तो इस क्वेश्चन में आपने तीन चीजें सीखी कि इंटीरियर का मतलब अंदर वाला पोर्शन, एक्सटीरियर मतलब उससे बाहर का पोर्शन, और ऑन का मतलब है उसके ऊपर, यानी एंगल के ऊपर, इट मींस जो रे बन रही है उसके ऊपर। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।